एक लड़के से मेरा अफेयर था, प्रतीक जाट नाम है उसका। उसने मेरे साथ धोखा किया, मेरे साथ सब कुछ किया, पाँच साल से रह रहा है और अब शादी करने के लिए मना कर रहा है। मुझे पैसे देने की धमकी दे रही है, कह रही है पैसे ले लो और हमारे लड़के का पीछा छोड़ दो, इतने हम पुलिस को देंगे, इतने तुम्हें दे देंगे, तुम ले लो, चालीस लाख दे रही है मुझे। मुझे मेरी फैमिली से भी और लड़के वालों से भी खतरा है। Beheri की कई कमेटी मिली हुई है, वो लोग ढूंढ रहे हैं और कह रहे हैं हम गला काट देंगे जहाँ मिल गई लड़की।
यूपी के जिला बरेली में मुस्लिम लड़कियों के धर्म परिवर्तन की खबरों के बाद ये थोड़ा अलग तरह का मामला है। वैसा जैसे मामले अब से पहले पुलिस तक पहुंचते रहते थे। जिनकी हम बात कर रहे हैं उनका नाम zulekha jafari है। रहने वाली Beheri में मोहल्ला इस्लाम नगर की हैं। उनकी पीड़ा सुने तो अब वो कहीं की नहीं रही, न अपने घर की और न उस घर की जिसमें वो बहू बनकर दाखिल होना चाहती थी। आदाब, नमस्कार, मैं वसीम अख्तर और आप देख रहे हैं the leader Hindi. पहले आप इन zulekha jafari की बात सुनिए, फिर हम आपको बताएंगे कि उनकी इस कहानी में ट्विस्ट क्या है।
क्या नाम है आपका?
मेरा नाम zulekha jafari, Beheri की रहने वाली हूँ। एक लड़के से मेरा अफेयर था, प्रतीक जाट नाम है उसका। वो Beheri मुंडिया घाट गांव का रहने वाला है। उसने मेरे साथ धोखा किया, मेरे साथ सब कुछ किया, पाँच साल से रह रहा है और अब शादी करने के लिए मना कर रहा है। आठ दिन तक मुझे अपनी वाइफ की तरह रखा, सब कुछ किया, मुझे धोखे से मेरे मना करने के बावजूद भी मेरे साथ सब कुछ किया और अब वो मना कर रहा है। उसकी मम्मी को भी सब पता है, पापा को भी। उसकी मम्मी ने मुझे पैसे भी दिए थे, नेक दिया, बोले अब तुम हमारी बहू बन गई, हम शादी कर लेंगे, और मुझे घर भेज दिया। अब मैंने जब शादी के लिए बोला, उन्होंने उसका रिश्ता कहीं और कर दिया। बीस तारीख को उसकी शादी तय कर दी। अब मैं बोल रही हूँ तो वो मुझे पैसे देने की धमकी दे रही है, कह रही है पैसे ले लो और हमारे लड़के का पीछा छोड़ दो, इतने हम पुलिस को देंगे, इतने तुम्हें दे देंगे, तुम ले लो, चालीस लाख दे रही है मुझे। और मुझे जान से मारने की धमकी दे रही है। उसके फूफा जसवीर सिंह, लड़के का बाप चौधरी चरण सिंह, माँ धर्मवती, उसका मामा विजेंद्र सिंह, ये लोग कह रहे हैं अगर मिल गई तो जान से मार देंगे, क्योंकि अगर मैं नहीं होंगी तो मुकदमा ही नहीं होगा, इसलिए बोल रही हूँ सीधे चुपचाप केस वापस ले लो। और मेरे घर वालों से ही मुझे जान का खतरा है। Beheri की कई कमेटी मिली हुई है, वो लोग ढूंढ रहे हैं और कह रहे हैं हम गला काट देंगे जहाँ मिल गई लड़की।
कहाँ रखा था आपको आठ दिन?
मुझे दिल्ली रखा, रुद्रपुर और बरेली लेकर आए, साथ में रखा उन्होंने। उस अपने फूफा जी के यहाँ रुद्रपुर, अमित सिंह नाम है उनका, वो एम आर हैं एक कंपनी में।
किन लोगों से खतरा है आपको?
मुझे मेरी फैमिली से भी और लड़के वालों से भी खतरा है।
आज साहब से मिलिए, क्या आश्वासन मिला है आपको?
सर ने कार्रवाई का मुकदमा किया है, एफ आई आर के लिए मैंने बोला है, आज एफ आई आर होगी। मैंने काफ़ी दिन से टाइम दिया हुआ था, शायद वो मान जाएं, पर वो लोग नहीं मान रहे हैं और जान से मारने की धमकी दे रहे हैं, लड़के वाले से भी खतरा है।
कहाँ मिला था ये लड़का आपको?
मैं हम कोचिंग सेंटर पढ़ते थे, वहीं मिला था।
ज़ुलेखा की ज़ुबानी आपने सुन ही लिया कि प्रतीक और उसके घर वाले उन्हें अपनाने के लिए तैयार नहीं हैं और उनके अपने घर वाले जहां वो पली बढ़ी, जहां की परवरिश से उनमें अच्छा बुरा समझने की परख आई, वही अब उनकी जान के दुश्मन बन गए हैं। इतने कि ज़ुलेखा को उनसे मौत का डर सता रहा है। लेकिन उनके लिए संतोष की बात यह है कि अगस्त मुनि आश्रम मणिनाथ के पंडित आचार्य KK Shankhdhar उनके साथ खड़े हैं। ये आचार्य शंखधार वही हैं जो अब तक करीब 80 मुस्लिम लड़कियों के धर्म परिवर्तन और विवाह करा चुके हैं। ज़ुलेखा इन्हीं पंडित KK Shankhdhar के साथ एसएसपी घुले सुशील चंद्रभान से मिली। लिखित रूप से बताया कि Beheri में गांव मुड़िया घाट के रहने वाले प्रतीक सिंह से उनकी दोस्ती कोचिंग में पढ़ाई के दौरान हुई। प्रतीक राजेंद्र नगर के बैंक में पब्लिक रिलेशन मैनेजर हैं।
एम कॉम की पढ़ाई करने वाली ज़ुलेखा का इल्ज़ाम है कि उनके साथ प्रतीक ने वो सब किया जिसके लिए वो मना करती नहीं। उन्होंने एसएसपी से इंसाफ की मांग की है। उनके एप्लीकेशन पर एसएसपी ने Beheri इंस्पेक्टर को कार्रवाई के लिए लिख दिया है। ज़ुलेखा प्रेमी से बेवफाई की लड़ाई में अकेली नहीं है, पंडित KK Shankhdhar भी उनके साथ हैं। अब इस बात के लिए इंतज़ार करना होगा कि zulekha jafari की किस्मत में क्या लिखा है, तब जबकि पंडित KK Shankhdhar भी कह रहे हैं कि ज़ुलेखा को इंसाफ दिलाया जाएगा।